Hello and welcome to the world wide post. दोस्तों, Indian Navy के रिलेटेड मेजर अपडेट्स निकल कर आ रही है। ये कारनामा सरंजाम कर करना Indian Navy ने पूरी दुनिया को एक बड़ा मैसेज सेंड किया है। यहाँ पर आप ये पढ़ सकते हैं, Indian Navy rescue sailor on board a ship attack by pirates of Somali coast. यानी जो लोग इस शिप को कब्जा करने आए थे ये ऑफकोर्स सोमाली के pirates थे। देसी भाषा में फॉर्मल गैंगस्टर समझो। बिना टाइम वेस्ट करे मैं आपको वो वीडियो क्लिप की तरफ लेकर चलता हूँ। ये है स्पोक्स पर्सन नेवी का ट्विटर हैंडल जो एक्स बन चुका है आज के वक्त। इस पर ना Indian Navy ने एक वीडियो रिलीज किया है और साथ में ये लिखा कि Indian Navy swift response to the hijacking attempt of MV Lila Norfolk in the Arabian Sea. यानी कि MV Lila Norfolk ना शिप Arabian Sea में सेल कर रही थी और एग्जैक्टली उस टाइम क्या होता है कि अचानक से सोमाली के pirates आते हैं और आकर शिप्स पर कब्जा करने लगते हैं। मैं चाहता हूँ कि पहले आप वो वीडियो क्लिप को देखें और देखो गाइस, ये जो शिप है ना इसको सोमाली pirates कब्जा करने लगते हैं। फर्स्ट Indian Navy ने सोमाली pirates को दूर से ही धमकी दे दी, चेतावनी दे दी कि जी हम ना एकदम रेडी है, अगर आप हमारी बात को नहीं मानोगे तो हम ड्रोन्स और हमारे indian commandos आप pirates की मेहमान नवाजी करना अच्छी तरीके से जानते हैं। और सिचुएशन के हिसाब से indian commandos इस शिप में केयरफुली एक स्ट्रैटेजिक प्लानिंग के साथ एंट्री करते हैं। और ये जाबाज commandos को भी ना मार्कोस भी कहा जाता है। अब आप कहोगे कि वेट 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 वेट, क्या मार्कोस ये क्या है? देखिए, अगर आप currentaffairs को फॉलो करते हैं तो आपको ना इसके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, स्पेशली जो डिफेंस सेक्टर में इंटरेस्ट रखते हैं। देखिए, मार्कोस को मैरिन commandos भी बोला जाता है। ये एक तरह का मैरिटाइम कमांडो फोर्स है, इसे स्पेशल फोर्सेस भी बोला जाता है Indian Navy में। मार्कोस को 1987 में एस्टेब्लिश किया गया था। MARCOS commandos हर तरह की ना एनवायरनमेंट में ऑपरेशंस करने में सक्सेसफुल कैपेबल है, चाहे वो सी हो, एयर हो या फिर लैंड भी क्यों ना हो। Over the course of time जैसा जैसा वक्त बीतता गया ये फोर्सेस धीरे धीरे ज़्यादा एक्सपीरियंस हासिल किए हैं और साथ में प्रोफेशनल भी है। मार्कोस को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर बहुत ही ज़्यादा रेपुटेशन दी जाती है। और इसकी टाइमिंग देख लो गाइस, मतलब एकदम परफेक्ट ज़बरदस्त है, क्योंकि हौतीस एक तरफ यहाँ इसराइल से रिलेटेड शिप्स को टारगेट कर रही है, दुनिया के सामने ओपनली बोलकर रेड सी में एक्शन ले रही है और इनका एक रीज़न है, हमें समझ में आता है। लेकिन, लेकिन अगर ऐसे मिडिल ईस्ट के एनवायरनमेंट में ना सोमाली के pirates के हाथ में गोल्डन चांस था, अगर ये Indian Navy यहाँ इंटरफियर नहीं करती तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यहाँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होने वाला था।
यूएसए का सिचुएशन एक तो पहले से ही ख़राब है, अगर सोमाली का इशू शुरू होता तो पता नहीं यूएसए कैसा हैंडल कर पाता, और ऊपर से सोमाली देश के अंदर ही प्रॉपर पॉलिटिकल सिस्टम सही नहीं चलता है। और देखो एक टाइम पे ना सोमाली के pirates जब हाईजैकिंग शुरू किया करते थे तो दुनिया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को देखा करती थी, यूएसए को याद करती थी, यूएसए की नेवी को एक उम्मीद के तौर पर देखती थी। लेकिन यूएसए नेवी ऑलरेडी आज के टाइम पे बहुत सारे वेरियस प्लेसेस पर बिजी है, साउथ कोरिया में बिजी है, जापान में बिजी है, ताइवान में बिजी है। यूएसए खुद की नेशनल सिक्योरिटी के लिए, मतलब यूएसए ने भी हर एक एंगल से बिजी है। यहाँ पर इंडिया यहाँ पर ना गाइस यूएसए के लिए एक उम्मीद बन चुका है कि अगर सोमाली के pirates यहाँ कोई गड़बड़ करने आए तो इंडिया हैंडल कर सकता है। अगेन देखो ये टोटली इंडिया करेगा नहीं करेगा ये कंडीशन पर डिपेंड करेगा कि जियोपॉलिटिकल कंडीशन वहाँ कैसी होगी, क्या वो इंडियन वाटर्स में है या नहीं, या बाहर पॉलिटिकल सिनेरियो कैसा है, डिपेंड करेगा उस वक्त। तो Indian Navy ने इंडियंस के साथ कुछ फॉरेनर्स की भी जान बचाई है, गलत होने से रोका है और अच्छी बात है। और अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ट भी दे दूंगा। और अगर मेरे वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much, thank you for hearing, always God bless you all.